आकाश्वानी भुपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेश एक समाचार नवस्कार समाचारों के साथ मैं धारना सचदेव सबसे पहले इस बुलिटिन के मुख्य समाचार प्रदेश में अगले एक वर्ष में एक लाख सरकारी पदों पर भरती की जाएगी इसी माहा 40,000 पदों के विग्यापन जारी होंगे कहा मुख्य मंत्री शिबराद सिंग चोहान ने चुनाव आयोग ने दिव्यांग मद्दाथाओं की सहायता के लिए आप की शुरुवात की देसंबर 2023 तक बच्चों को मीजल्स और रुबेला से मुक्त करने के लिए व्यापक टीका करण किया जाएगा और FIH Pro League होकी में भारत ने New Zealand को कल साथ चार से हराया अब समच्चार विस्तार से मुख्य मंत्री शिबराद सिंग चोहान ने कहा कि प्रदेश में अगले एक वर्ष में एक लाग सरकारी पदों पर भरती की जाएगी इसी माह 40,000 पदों के विज्यापन जारी होंगे कल पीथमपूर में राजस्तरियर रोजगार दिवस और एक जिला एक उत्पार्थ कारक्रम को सम्मोधित करते हुए मुख्य मंत्री ने बताया कि रोजगार दिवस पर प्रदेश भर में 3,19,000 युबाओं को विभिन योजनाओ के अंतरगत स्वर रोजगार के लिए रिन स्विकृत किये गए हैं उन्होंने कहा कि प्रदेश को पीथनपूर पर गर्व है कोविड के दोरान केवल देश की ही नहीं तुरिया के कई देशों को यहां की फार्मा कंपनियों ने दवाईया सप्लाई की है यहां इन दोर उजयन सभग के विभिन जिलों के एक जिला एक उत्पाद योजना में चैनीद उत्पादों की और धार जिले के स्टार्ट अप उध्यमियों की प्रदर्शनिया लगाई गई चुनाव आयोग ने दिव्यांग मद्दाताओं की सहायता के लिए बनाए गए PWD एप 2.0 की शुरुवात की है मुख्य निर्वाचन आयोग राजीव कुमार ने कल नहीं दिल्ली में देश के पहले दिव्यांग मद्दाताओं से संबंदित PWD आइकन्स ग्लाष्ट्रि समेलन के दोरान इसकी शुरुवात की समेलन में चुनाव के प्रती संबेदन शीलता के लिए प्रशिक्षन कारक्रम का शुभारम भी किया गया मुख्य निर्वाचन आयोग चुनाव प्रक्रियाओं और गतिविधियों को सभी के लिए सुलब बनाने के प्रती वचनबद्ध है उन्होंने कहा कि दिव्यांगता किसी भी व्यक्ति की अक्षमता नहीं होती है श्रीकुमार ने कहा कि आयोग चुनाव प्रक्रियाओं को और अधिक समावेशी बनाने के लिए मिलने वाले सुझावों पर विचार करेगा उन्होंने कहा कि अधिक से अधिक मद्दाताओं और विशेश अवशक्ता वाले व्यक्तियों तक पहुँचने के लिए आयोग दिव्यांग जन सशक्तिकरण विफाग के साथ मिलकर कार्य कर रहा है। जो सार्वजनिक शेतर के उपक्रमों में स्थाई रूप से नियुक्त हो गए है। पहले यहलाब केबल कमिशन प्राप्त अधिकारियों तक ही सीमित था। रक्षा मंतरी राजनात सिंग ने इस संबंध में पूर्विसैनिक विभाग के एक प्रस्ताव को मन्जूरी दे दी ह प्रावधान उन जूनियर कमिशन अधिकारी पर लागों होंगे जो केंद्रिय सार्वजनिक शेतर के उध्यमों, केंद्रिय सार्वजनिक शेतर के उपक्रमों में 6 मार्च 1985 को या उसके बाद या केंद्रिय स्वायत निकायों में 31 मार्च 1987 को या उसके बाद नियुक्त हु पर सरकार को याचिका करता को निर्धारित मुआवजे के अतिरिक्त पांच लाग रुपई का भुगतान करने के आधेश दिये हैं। इसके लिए कोर्ट ने छह मार की समय सीमा निर्धारित की है। वहीं हाई कोर्ट ने एक तशक तक मामला लंबित रखने पर नाराज़गी जटाई। सुनवाई के दोरान महा अधिवक्ता प्रसांत सिंग्ने भरोसा दिलाया कि इस मामले में निर्धारित समयावधी में शिकायत दूर करने का प्रयास दिया जाएगा। इस मामले में याचिका करता रामकुमार सेन और बिहारी लाल सेन की ओर से तरक दिया गया कि Breakfast प्रुशी भूमी नैशनल हाईवे क्रमांक साथ के लिए अधिक्रहत की गई थी, लेकिन मुआवजा महज एक छोटे हिस्से का ही नरधारित किया गया। पर या फर AIR न्यूज आप पर भी समाचा सुन सकते हैं। अपर मुखे सचिव स्वास्ते महम्मद सुलेमान ने दिसंबर दो हजार तेईस तक नौ महा से पांच वर्ष AIR के शर्प्रतिशत बालत बालिकाओं को MRK TK लगाने का अभियान पूरी जिम्मेदारी से संचालित करने का निर्देश दिया है। स्वास्ते महिला बाल विकास, शिक्षा, पंचायत एवंग्रामीन विकास, अनुसुचित जन जाती कल्यान विभाग के अधिकारियों को मीजर्स रुबेला ठीका करन अभियान में दी गए जिम्मेदारियों से अवगत खराया गया। सिहोर जिले में बुधनी के लकडी के खिलोने अब भोपाल में उपलब्द होंगे। मुख्यमंत्री शिवराद सिंग चहां ने बुधनी के लकडी के खिलोनों के विक्रय और प्रचार प्रसार के निर्देश दिये थे। मध्यप्रदेश के स्थाफना दिवस की श्रंकला में कल प्रधानमंत्री सूक्षन खाध्य उद्यम 19 योजना एक जिला एक उत्पाद और रोजगार दिवस का आयोजन किया गया। इसके अंतरगत उद्यानिकी और खाधिय प्रसंसकरण विभाग द्वारा प्यास की प्रोसेसिंग, मार्केटिंग, ब्रांडिंग के बारे में विस्त्रिक जानकारी दी गई। निदरागांधी राष्ट्ये मानव संगरहाले और वन विभाग के संयुक्त तत्वाधान में कल 6 नवंबर को वन्य प्राणियों और वन संरक्षन के प्रती आम नागरिकों को जागरूप बनाने के लिए Run for Wildlife and Forest Protection मेराथॉन का आयोजन किया जाएगा। यह मेराथॉन वन विहार के बदबदा रोड ते द्वार कमांग दो से शुरू होकर मानव संगरहाले पहुचेगी। मेराथॉन की दूरी 6 किलोमीटर होगी जिसमें लगबग 400 प्रतिभागी सम्मिलित होंगे। मेराथॉन मे ने कल भूबनेश्मर में भारत ने न्यूजिलान को साथ चार से हरा दिया। भारत ये टीन ने शुरुवात से ही बढ़त बनाई और दूसरे क्वाटर तक लगा था छे गोल दागे। भारत प्रो लीग की अंग तालिका पर शीर्स्थान पर है और इसके तीन मैचों से 6 अ पर आया। इससे पहले महिला जबल्स में भारत की ट्रीसा जोली और गायतरी गोपिचंद की जोली भी सेमी फाइनल में पहुँच गई। समाचारों में अब कुछ समाचा संखेप में। मड़ी में परियाटन पर कारेशाला आयोजित की गई। इसमें होटल संचालक, मैनेजर, ट्रेवल एजेंट, पंचमड़ी और क्षेत्र के आमनागरिकों ने हिस्सा लिया। आगर मालबा जिले में मलेरिया, देंगू, चिकनगुनिया पर नियंतरन के लिए एक दिवसिये टेकनीकी प्रशिक्षन दिया गया। और उद्यानिकी एवं खाध्य प्रसंसकरन राज्यमंत्री भारत सिंग कुश्वा ने कहा कि गवालियर जिले में मौझूदा साल में 500 और अगले साल 2000 खाध्य प्रसंसकरन इकाईयां सापित की जाएंगी। इन इकाईयों की स्थापना पर सरकार 250 करोड रुपे खर्च करेगी। इस विलेटर में फिलाल इतना ही दीजिये इजाज़त नमस्कार.